मेरे साथ बात करने के लिए भारती जनता पार्टी की सांसर डॉक्टर संग मित्रा मौर्य मौजूद हैं एक बड़ा सवाल ख़ड़ा किया आपने जिब अपड़ना यादों ने भारती जनता पार्टी जोईन करी क्या दर्ध है क्या पीड़ा थी जो फेस्बूक पोस्ट में जहां पर संगर्स को हम लोगों ने अपनी आखों से दिखा है तो जो संगर्स देखता है वो कभी किसी बात की पीड़ा नहीं रखता है सिर्फ हमने एक सवाल किया था उन भाईयों से उन बंद्वों से जो कोरोना काल से फ्री होकर के घर पे सोसल मीडिया के माध्यम से बिना सला मांगे सला देने का काम करते हैं या किसी के ऊपर कुछ भी टिपड़ी कर देना उनको लगता है कि उन्हें ये हर चीज की अथोटी दे दी गई है वो कभी भी किसी को कुछ भी कह सकते हैं बोल सकते हैं सिर्फ उन से हमारा एक सवाल था कि क्या बहन और बेटियों की भी जाती और धर्म होता है क्या यह सवाल आपका आपके पार्टी के लोगों से ही था कुछ जवाब मिला पार्टी के लोगों से नहीं था पार्टी के लोगों से हमारा सवाल नहीं था हमारा सवाल उस सोसल मीडिया के लोगों से था जो पिता जी के समाजवादी पार्टी ज्वाइन करने पर एक बेटी प मारा सवाल था कि जब एक बेटी का पिता दूसरी पार्टी में जाता है तो बेटी पर वार होता है और वहीं पर एक बहु जब दूसरी पार्टी से आती है तो उसका स्वागत होता है क्या बेहन और बेटियों की भी जाती और धर्म होता है मैंने उन कटाक्ष करने वालों पर से सवाल किया था ना कि पार्टी से क्योंकि पार्टी में बहन और बेटियों की जाती और धर्म नहीं हम सब बहनों को एक नजरिये से देखा जाता है हम सब को एक समान रखा जाता है प्र पंट्री को और मुख्वमंत्री को ले करके चचेरी बहन है इसलिए मैंने सवाल क्या की पार्टी के नेताओं से ही आपका सबस्वाल है ने पार्टी के नेताओं से नहीं जैसा कि सभी बाजपा के लोगों पर बारबर बोला कि जो भी लोग सोचल मीडिया पर कमेंट कर रहे थे वो कहीं न कहीं जाती बिसेश लोग थे और जाती और वर्ग बिसेश के लोग कटाक्ष कर रहे थे तो इसलिए मेरा सवाल उन भाईयों से सिर्फ था आपने एक चीज़ और कहीं अगले और पिछले की उस आपके जो फेस्बूक पोस्ट में उसमें अगले और पिछलों की बिबात की आपके पिता जी भी बात करके भारतियनता पार्टी छोड़ के गये कैबिनेट मंत्री थे साफत और पुर्णों ने ये आरोप लगाया कि पि प्रास करके हम पे टिपड़ी की थी और इसलिए हमने उसको कोड करके उनसे सवाल किया था और रही बात अगड़े और पिछड़े की तो निश्चित तोर पर मैं पिछड़े समास से आती हूं पिछड़े वर्ग से आती हूं और मैं पिछड़ों की लड़ाई लड़ रही हूं कहीं न कहीं पर पिछड़ों को उनका नेतित्व कमजोर मिला जिसकी वज़े से आज भी हम सब को लड़ने को मजबूर होना पड़ रहा है अपने समाज के लिए अपने वर्ग के लिए और पिछड़ा वर्ग मतलब यह मत समझेगा कि पिछड़ा कुछ वहां मौरेस साथ के सेनी है या यादो है पिछड़ा हर वो ब्यक्ति है जो किसी भी वर्ग का हो अगर वो जनरल का है और वो बिकास के रापर आगे नहीं बढ़ पाया है तो वो भी पिछड़े में आता है हम उसको भी पिछड़ा मानते हैं और पिछड़े के लिए हम लड़ रहे हैं और आगे भी हम संगर्सरत रहेंगे आप इस बात से सहमत है कि बहु बेटियां भारती जनता पार्टी की सरकार में सुरच्छी थे क्योंकि आपके पिता जी यह कहते हैं कि नहीं समाजवादी पार्टी इस मामलें बेटर है कि आपके बहेन बेटी दोनों ही का वहूं भी यह किवह कि न दोनों आजाते हैं हैं भारती जनता पार्टी में समानता है की और रही बात सुरक्षा की तो ब्यक्ति कर पर और सुप से मैं कहूं तो सुरक्षा पार्टी नहीं हमारी और आपकी सोच पर निर्भर करता है जब तक हमारी सोच सकरात्मक किसी के प्रती नहीं होगी तब तक बहन बेटी कहीं भी रहे वो सुरक्षित नहीं हो सकती है सवाल है कि स्वामी प्रसाद मौर समाजवादी पार्टी में जा चुके हैं आप भाजपा की सांसद है दो पार्टियां दो अलग-अलग विचार धारा हैं 2022 का चुनाव सरपर है ऐसे मैं अगर केंपेनिंग करनी पड़ती है आपको बतौर अपने पिता की तो क्या तयार है उ दोनों के राजनीती में आने का हक और अधिकार के लड़ने का बिचार धारा एक है दोनों दलितों सोसितों पिछडों मजरुमों की हक की लड़ाई लड़ना चाहते हैं तो दोनों की बिचार धारा अलग नहीं है दोनों की बिचार धारा एक है हां पार्टियां जरूर अल प्रियास कर रहे हैं और करेंगे भी चुनाओं लड़ना ना लड़ना यह सीर्स नितित के ऊपर है उसका जैसा निर्णय होगा वह मानने होगा अब से बात करने के लिए डॉक्टर संगमित्र मौर है जिनका साफतोर पर यह कहना है कि भारती जनता पार्टी की सांसद है समर्पित कारे करता है और जो पार्टी की नीति और रीति होगी सदेव उसके साथ ही चलेगी यमर्मेन फैसल के साथ संजेत रिपाठी एबीपी नियूज लखने होगा